Agriculture expert. आप सभी का आपके अपने मनपसंद YouTube channel agriculture expert में मैं हूं आपका दोस्त सुनील मलिक और आज इस वक्त हम हैं पूसा के किसान मेले में, जहां पर हमारे साथ हैं एच डी बत्तीस छब्बीस यानी पूसा यशस्वी के खोजकर्ता डॉक्टर Rajveer yadav जी।
राजवीर,
उनसे हम जानेंगे उनकी जो वैरायटी है पूसा यशस्वी यानी एच डी बत्तीस छब्बीस। तो सर सबसे पहले स्वागत है आपका।
Thank you.
सर हमें जो किसान भाई हमारे साथ जुड़े हुए हैं, लगभग तीन लाख किसान हमारे चैनल पे हैं, तो मैं चाहूँगा एक बार आप जो अपनी वैरायटी है बत्तीस छब्बीस इसके बारे में किसानों को थोड़ा बताएं।
देखिए, हमने एक किस्म लगाए निकाली है बत्तीस छब्बीस, दो हज़ार उन्नीस में इसकी संतुति हुई है और ये लास्ट ईयर और इस साल काफ़ी एरिया के अंदर लगी है। हमने ये किस्म निकाली है जिसके मैं उन किसानों के लिए जिनकी इच्छा होती है ज़्यादा पैदावार लेने के लिए। ये किस्म जब सूटेबल है जब आप अगर इसको बहुत टाइम से बुआई करें। टाइम से बुआई का मतलब या तो अक्टूबर एंड या नवंबर फर्स्ट वीक, हाँ, अगेती बुआई के लिए।
जी। जी, अगेती बुआई के लिए। जी।
तो और इसके अंदर जो खासियत है कि इसमें फुटाव बहुत ज़्यादा है और ज़्यादा फुटाव है, हाइट थोड़ी सी ज़्यादा है।
ठीक है। जी।
तो इसके रख रखाव के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप इसके पचास दिन के ऊपर एक लिहोसिन केमिकल आता है, एक लिहोसिन प्लस फोलिकर, लिहोसिन ढाई सौ एम एल, फोलिकर वन ट्वेंटी फाइव यानी एक सौ पच्चीस एम एल, इसका घोल एक सौ पच्चीस लीटर पानी में आप पचास दिन के आसपास जब क्रॉप हो जाए उस पर स्प्रे करें, तो उससे इसकी हाइट रुक जाएंगी।
जी। जी। फोलियर स्प्रे। जी।
जैसे आप ये क्रॉप देख रहे हैं, इस क्रॉप में हमने तकरीबन पचास दिन पे लिहोसिन और फोलिकर का स्प्रे किया।
सर इसमें सीड रेट क्या कुछ रहता है एक एकड़ में?
सीड रेट डिपेंड करता है, अगर जो आपका खारा पानी नहीं है और आपकी ज़मीन उपजाऊ है और जिसके अंदर खार बहुत कम है, तो उस, उस जगह पे आप अगर पैंतीस किलो भी रख लेंगे, चालीस किलो भी रख लेंगे प्रति एकड़, तो वो सफिशिएंट है।
जी। हम्म। जी। ठीक।
पर अगर आपकी ज़मीन के अंदर खार है और आपका खारा पानी है तो वहाँ पे सीड रेट थोड़ा सा बढ़ा, बढ़ा के रखें।
हाई रखना पड़ेगा। जी।
पर जो समझने की चीज़ है, जो मैं बार-बार कह रहा हूँ, जब भी आप ज़्यादा पैदावार के लिए टारगेट करते हैं तो वो उसके लिए आपको चाहिए हाई बायोमास की वैरायटियाँ।
जी। जी।
और हाई बायोमास की वैरायटियों के लिए ज़रूरी है कि आपको ये समझ में आए कि आपको उसको हाई बायोमास को कैसे खड़ा रखना है। तो हाई बायोमास को खड़ा रखने के लिए बहुत ज़रूरी है जहाँ पे भी धान गेहूं की खेती होती है वहाँ आप सीधी बिजाई करें।
हम्म। जी।
सीधी बिजाई के अंदर फसल में गिरने के कम से कम चांस होते हैं और ये ग्रोथ रिटार्डेंट लिहोसिन प्लस फोलिकर उसका प्रयोग करें ताकि हाँ, सोइंग मेथड इम्पोर्टेंट है, टाइम इम्पोर्टेंट है और वो ग्रोथ रिटार्डेंट का यूज इम्पोर्टेंट है।
जी। यानी सोइंग मेथड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जी।
बाकी इस किस्म की एक और ख़ासियत है जो मैं बताना चाहूँगा कि आप इसको इवन दिसंबर में भी लगाएंगे तो इसकी पैदावार अच्छी आती है, कंपेरेटिवली कम हो जाती है, क्योंकि कोई भी वैरायटी ज़्यादा पैदा देगी वो डिपेंड करता है कितने दिन ये फील्ड में रही, ठीक है।
जी। जी। ठीक है।
तो अगर दिसंबर में लगाएंगे तो क्योंकि उसकी ड्यूरेशन घट जाएगी तो पैदा कम हो जाएगी, पर उस टाइम की लगाई हुई वैरायटियों के कंपैरिजन में भी अच्छी पैदा देती है।
ठीक है।
इसकी दूसरी खासियत है कि इसके चपाती का टेस्ट और वैरायटियों के कंपैरिजन में अच्छा है।
अच्छा है, यानी खाने में बहुत अच्छी है।
तो हालांकि हाँ, हालांकि इसमें ग्लूटेन कंटेंट ज़्यादा है और ग्लूटेन कंटेंट ज़्यादा होने की वजह से जो जो रोटी बेलते हैं तो वो थोड़ा सा उसके रोटी बेलने के में आ, बेलने में जोर पड़ता है।
हाँ जी। हार्ड रहता है।
पर उसके अंदर सबसे अच्छी चीज़ ये है कि जब देखिए चपाती की क्वालिटी तीन चीज़ों पे डिपेंड करती है, और कितना गला आराम से टूट रहा है और कितना नरम है और कितनी मिठास है और कितनी इसकी कीपिंग क्वालिटी है, यानी कितनी देर तक आपकी रोटी नहीं सूखती।
जी। जी। हाँ जी।
ये चारों चीज़ें इसमें खूब अच्छी है।
ठीक है सर, एक और चीज़ मैं यहाँ पर आपसे पूछूंगा, जो इरिगेशन का सिस्टम है इसमें, जैसे क्रिटिकल स्टेज की बात करें, जैसे अगर कोई राजस्थानी एरिया में इसको लगाए।
ठीक है, तो वो चप हम्म। देखिए, मैं तो एक ही बात का सुझाव दूंगा कि ये जो हम खासकर ये मैनेज करते हैं कि भाई हमारी सीआरआई स्टेज के ऊपर इरिगेशन ज़रूर होनी चाहिए, उसको थोड़ा सा मॉडिफाई कर सकते हैं अगर आप लॉजिंग से डरते हैं तो।
जी। जी।
तो इन द सेंस अगर भाई अगर आपने अपनी क्रॉप के अंदर अच्छी पैदावार लेने के लिए टारगेट किया है तो पहली इरिगेशन को थोड़ा सा डिले करें ताकि उसकी रूट ग्रोथ अच्छी हो जाए और रूट ग्रोथ अच्छी हो जाए, भाई क्रॉप सूखे नहीं और पर इतना ड्यूरेशन मिल जाए कि उसकी रूट को पनपने का मौका मिले।
हम्म। जी। हाँ। जी।
और उसका एक और फ़ायदा होता है कि जहाँ पे भी वीड की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है तो वीड का जर्मिनेशन, वीड की जमवार डिले हो जाती है और वो यानी थोड़े देर बाद जाम जमती है, तब तक गेहूं की ग्रोथ अच्छी हो जाती है और गेहूं की ग्रोथ उसको खरपतवार को ढक लेगी और खरपतवार कम पनपेगी।
जी। जी। जी sir, one more last question, आपके अनुसार इस किस्म की जो प्रोडक्शन है, यील्ड है, वो कितनी है?
देखिए, ये तो मैं बड़ा मुश्किल क्वेश्चन है। ये सारा का सारा इस चीज़ पे डिपेंड करता है कि आपने कैसे अपनी क्रॉप को ले रहे हो।
जी।
पर अगर आप अच्छी तरीके से क्रॉप लेते हो तो मेरा ये मानना है कि कोई भी जितनी भी संशोधित किस्में हैं भारत में, अगर आप उनको पाँच या दस एकड़ की एवरेज निकालेंगे और उस उसके अंदर अगर आपकी सिक्सटी फाइव या पैंसठ मन प्रति एकड़ की एवरेज आ जाए या पैंसठ से सत्तर मन के बीच में ऐसा एवरेज आ जाए तो वो बहुत ही अच्छी पैदावार है।
हाँ जी। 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 हम्म, अच्छे में है।
बहुत अच्छे में नहीं, बहुत ही अच्छे में पैदावार है।
जी।
तो मैं ये मानता हूँ कि अगर जे आप इस इस किस्म का भी उसी उसी पैदावार के बीच में आप अपनी पैदा ले सकते हैं अगर आप रख रखाव ठीक तरीके से करें।
ठीक सर, इसके रिगार्डिंग और कोई कोई ख़ास बात जो किसानों को जानने में?
एक और ख़ास बात बताना चाहूँगा कि इसमें प्रोटीन की मात्रा सभी वैरायटियों से ज़्यादा है, काफ़ी ज़्यादा है।
जी।
इन द सेंस हाँ कि बाकी वैरायटियों में बारह परसेंट के आसपास प्रोटीन रहती है, इसमें बारह पॉइंट अस्सी परसेंट यानी लगभग तेरह परसेंट के आसपास प्रोटीन है।
प्रोटीन न्यूट्रिशन ज़्यादा है। जी।
तो और और वैरायटियों के कंपैरिजन में तकरीबन तकरीबन एक परसेंट प्रोटीन ज़्यादा है।
ज़्यादा है।
दूसरा, इसके अंदर जो हमने कई सालों के परीक्षण से पता चला है इसमें कि भाई करनाल बंट की भी रोग कम लगता है, फ्लैग समट भी कम आता है और जो दूसरी पाउडरी मिल्ड्यू है वो भी कम आता है।
जी। मेजर डिजीज जो है वो कम है इसमें।
हाँ, जो मेजर डिजीज़ कम आती है, पर डिजीज़ का हम ज़्यादा कह नहीं सकते क्योंकि डिजीज़ के भी जीवाणु बदलते रहते हैं।
हाँ जी।
तो जीवाणुओं के बदलने की वजह से शायद हो सकता है कि भाई किसी पर्टिकुलर जगह पे कोई कोई जीवाणु की किस्म जो इस किस्म पे भी आ सकती हो तो वो आ सकती है।
जी, कई बार क्लाइमेट में भी ऐसा।
हाँ हाँ, क्लाइमेट में भी ऐसा चेंजेस है। ठीक है, थैंक यू.
जी सर, बहुत बहुत धन्यवाद आपका टाइम देने।
दोस्तों ये थे पूसा इंस्टीट्यूट से Dr. Rajveer yadav जी, जिन्होंने हमें एच डी बत्तीस छब्बीस यानी पूसा यशस्वी किस्म के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी दी। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आएगी। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे अधिक से अधिक लाइक व शेयर जरूर करें। इसके अलावा दोस्तों जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि भविष्य में भी आपको किसानों से जुड़ी हर एक महत्वपूर्ण अपडेट सबसे पहले प्राप्त हो। Thank you.